Hello students, previous year paper की श्रृंखला में आज हम 2022 सेट BL का chemistry part का देखेंगे कैसे सोल्यूशन क्या है। पहला प्रश्न इसमें पांचवें का का है प्रोपेनल। प्रोपेनल यानी कि ये कौन सा समूह है? एल्डिहाइड समूह है। और इसमें कार्बन कितने होंगे? प्रोप का मतलब तीन कार्बन होते हैं। तो तो हमारा इसमें जो सही आंसर है वो होता है क्या उसका सी एच थ्री। यदि हम प्रोपेनल की बात करें तो ये क्या होगा, इसका सूत्र हो जाएगा आपका C H three C H two C H O. तो इसमें कितने कार्बन हो गए? एक दो तीन कार्बन हो गए और तीन दो पांच एक छह, यानी कि इसका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है निम्न में से धातु है बोरान, लिथियम, सिलिकॉन, कार्बन। तो आप देखेंगे कार्बन हमारी अधातु है और बोरान और सिलिकॉन ये उपधातुओं में आते हैं, तो लिथियम जो है वो हमारी यहाँ पे धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि ठंडे तनु अम्ल से हाइड्रोजन गैस बनाता है। ठंडे और तनु अम्ल से, देखिए अम्ल से हाइड्रोजन वही बनाएंगे जो हाइड्रोजन से ऊपर हैं हाइड्रोजन गैस। तो ध्यान देंगे इसमें कौन कौन से हैं, सिलिका है, कॉपर है, जिंक है, कार्बन है। तो सिलिका और कार्बन, कार्बन ये धातु में आते हैं, कॉपर और जिंक धातु है तो, लेकिन कॉपर हमारा नीचे है, बहुत कम रिएक्टिव है, जिंक ऊपर है सक्रियता श्रेणी में, तो जिंक यहाँ पे हाइड्रोजन गैस बनाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा बेकिंग सोडा बनाने की विधि तथा गुणधर्म लिखिए। देखिए बेकिंग सोडा बनाने के लिए हम क्या करते हैं, सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन में अमोनिया तथा कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करते हैं, अमोनिया और कार्बन डाइऑक्साइड गैस, तो हमें N A H C O three का विलयन प्राप्त हो जाता है और एन एच फोर सी एल भी इसमें बनता है। इसके गुणों की बात करें तो ये सफेद क्रिस्टलीय पदार्थ है, इसका जलीय विलयन क्षारीय होता है। पांचवें का खा पार्ट है पीएच मान से आप क्या समझते हैं, शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयनों का सांद्रण क्या होता है। पीएच मान क्या है, यानी कि जो जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता के ऋणात्मक गुणक जो है वही उस विलयन की पीएच मान कहलाता है, यानी pH is equal to minus log H plus. दूसरा क्वेश्चन पूछ रहा है शुद्ध जल में हाइड्रोजन आयनों का सांद्रण क्या होता है। शुद्ध जल में दोनों बराबर होते हैं, हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन दोनों बराबर होते हैं, यानी दोनों one into ten to power minus seven के इक्वल होते हैं शुद्ध जल में।
गा पार्ट क्या है? आधुनिक आवर्त नियम लिखिए तथा इस आवर्त सारणी की दो विशेषताएँ। आधुनिक आवर्त नियम क्या कहता है कि तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं, यानी कि यदि लगातार तत्वों को उनके परमाणु भार के परमाणु क्रमांक के बढ़ते क्रम में लिखते जाएँ तो एक नियमित अंतराल के बाद उनके गुणों की पुनरावृत्ति होने लगती है। यही हमारा जो है आधुनिक आवर्त नियम है। इस सारणी, इसमें दो विशेषताओं की बात करें तो इस सारणी में तत्वों को उनके बढ़ते परमाणु क्रमांक के क्रम में रखा गया है और इसमें सात आवर्त तथा अठारह समूह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सातवां है, संतृप्त तथा असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में अंतर बताइए। सातवें का का तो संतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं? ऐसे हाइड्रोकार्बन जिनमें प्रत्येक कार्बन परमाणु की चारों संयोजकताएँ एक बंध द्वारा, यानी एकल बंध होना चाहिए, एक बंध ना होकर के यहाँ पे एकल बंध कह सकते हैं, एकल बंध आबंध द्वारा संतुष्ट होती हैं। जैसे एल्केन, एल्केन में सारे जितने भी कार्बन हैं उनकी एकल संयोजकताएँ होती हैं, वो हमारे संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाएँगे। और दूसरा है असंतृप्त। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं? ऐसे हाइड्रोकार्बन जिनमें कार्बन परमाणुओं के मध्य कम से कम एक द्विबंध या त्रिबंध उपस्थित हो, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। इसमें आपका आ जाता है एल्कीन और एल्काइन। दो एग्जाम्पल भी मैंने दिए हैं। मेथेन हमारा ये किसमें आ जाएगा? संतृप्त में, सी एच फोर। सारी देखिए कार्बन की संयोजकताएँ एकल बंध द्वारा सही हैं संतुष्ट, और एथीन में एक डबल बंड है, इसलिए ये असंतृप्त में आएगा, ये संतृप्त में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खनिज तथा अयस्क में अंतर बताइए। सातवें का खा है, खनिज क्या होता है? पृथ्वी की भूपर्पटी में धातुओं के यौगिक जिस रूप में पाए जाते हैं उन्हें खनिज कहते हैं। यानी जो हम पृथ्वी से खोद के निकालते हैं जिस रूप में उसको, वो खनिज है। जैसे बॉक्साइट, कोयला हो सकता है, और भी जितनी चीजें हम जमीन से निकाल रहे हैं वो सारे खनिज हैं। लेकिन अयस्क क्या है? अयस्क उन्हीं खनिजों में से ही कुछ विशेष होते हैं, उन्हीं को हम अयस्क कहते हैं, जिनसे हम धातुओं का निष्कर्षण करते हैं। तो अयस्क क्या है? वे खनिज जिनसे धातुओं का निष्कर्षण कम लागत में सरलतापूर्वक तथा अधिक मात्रा में किया जाता है, अयस्क कहलाते हैं। जैसे कॉपर का अयस्क, कॉपर पायराइट, ये भी एल्यूमिनियम का अयस्क है। ये दोनों खनिज भी हैं और अयस्क भी हैं। यानी जितने खनिज हैं वो सारे अयस्क नहीं होते, लेकिन जितने अयस्क हैं वो सारे खनिज होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर टिप्पणी कीजिए। आठवां प्रश्न है आखिरी, कार्बनिक यौगिकों में प्रतिस्थापन अभिक्रिया। प्रतिस्थापन का मतलब होता है कोई एक जगह पे इस प्लेस्ड है उसको हटा करके कोई दूसरा उसकी जगह पे आ जाए। यानी वे अभिक्रियाएं जिनमें हाइड्रोकार्बन का एक या अधिक हाइड्रोजन परमाणु अन्य परमाणु या समूह द्वारा प्रतिस्थापित हो जाता है, मतलब वो हट जाता है उसकी जगह पे कोई दूसरा आ गया, तो वो प्रतिस्थापन अभिक्रिया कहलाएँगी। एग्जाम्पल इसका दे सकते हैं methane C H four plus C L two, सूर्य का प्रकाश सनलाइट, तो C H three C L और एच सी एल। देखिए यहाँ पे एक हाइड्रोजन हट गया, उसकी जगह पे सी एल आ गया और एच सी एल बन गया, तो C H three C L methyl chloride. इसका हमारा क्या नाम हो जाएगा? ये हमारा हो जाएगा मेथिल क्लोराइड, मेथिल क्लोराइड।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कार्बन यौगिकों में सहसंयोजी आबंध। कार्बन परमाणु अन्य परमाणुओं के साथ साझा करके सहसंयोजी आबंध बनाता है। मतलब कार्बन पर में कितना होता है, उसका छह परमाणु क्रमांक है, यानी कि उसकी चार संयोजकता है। तो चार तो ये किसी को देगा नहीं, अपने चार किसी को दे सकता है। तो ये क्या करता है, ये साझा करता है इलेक्ट्रॉनों का और यौगिकों का निर्माण करता है। दो एग्जाम्पल हमने यहाँ पे समझाए हैं। एक CO2 का लिया है, तो देखिए कार्बन में कितने होते हैं, कार्बन में होते हैं टोटल हमारे आखिरी कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन, छह इसका परमाणु क्रमांक है, तो इसका इलेक्ट्रॉन विन्यास दो कामा चार हो जाएगा। ऑक्सीजन का जो होता है वो आठ होता है परमाणु क्रमांक, इसका दो कामा छह हो जाएगा। इसको चार की जरूरत है, इसको दो की जरूरत है। तो यहाँ पे साझा करें, कार्बन के बाहर चार जो थे, ऑक्सीजन के बाहर छह इलेक्ट्रॉनों से साझा करके CO2 बनाते हैं। और मीथेन का एग्जाम्पल लिया है, हाइड्रोजन के एक ही इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है, तो चार हाइड्रोजन इससे जुड़ करके मीथेन का निर्माण करते हैं। तो इस प्रकार कार्बन सहसंयोजी आबंध। लास्ट क्वेश्चन है आठवें का, कार्बनिक यौगिकों की आईयूपीएसी नामकरण पद्धति लिखिए। आईयूपीएसी पद्धति देखिए क्या है, इसमें मैं वीडियो पहले भी बना चुका हूं, आप वहां से इसको पूरा डिटेल समझ सकते हैं। आईयूपीएसी मतलब international union of pure and applied chemistry. इसमें लिखने का तरीका ये होता है, सबसे पहले मूल शब्द लिखते हैं, फिर प्राथमिक अनुलग्न, फिर द्वितीय अनुलग्न। यदि इसका कोई पूर्व लग्न है तो उसका भी प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं हमने, उनके द्वारा आपको समझाते हैं। मूल शब्द कहाँ से लेते हैं? मूल शब्द कार्बन की संख्या से लेते हैं। कार्बन कितने यहाँ पे हैं? दो कार्बन हैं, दो कार्बन है, तो दो कार्बन से हमारा क्या होता है? एथ होता है, एथ। सिंगल बॉन्ड है तो ये हमारा क्या हो जाएगा? एथेन। और क्रियात्मक समूह वहां पे क्या लगा है? क्रियात्मक समूह यहाँ पे लगा है OH। क्रियात्मक समूह क्या लगा है? OH लगा है। OH से हमारा, OH हमारा क्या होता है? OH हमारा है अल्कोहलिक ग्रुप, तो उसमें क्या लगाते हैं? ऑल। तो इसमें क्या हो जाएगा? द्वितीय प्राथमिक अनुलग्न में एन हो गया, alkene eth plus N ethane, और फिर द्वितीय अनुलग्न में क्रियात्मक समूह के अनुसार लगेगा, वो एल्कोहल है, तो उसमें ऑल जुड़ जाता है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? एथेनॉल। नेक्स्ट हम देखते हैं, इसमें एक कार्बन है, एक कार्बन से क्या होता है? मेथ, मेथ सिंगल बॉन्ड है इसलिए मेथेनु हो गया, और यहां भी OH लगा है तो मेथेनॉल, ये हमारा क्या हो जाएगा? मेथेनॉल। यहां पे अब नेक्स्ट चलते हैं, दो कार्बन है, दो कार्बन से क्या होता है? एथ, एथेन हो जाएगा। और COH क्रियात्मक समूह यहां बदल गया, यानी कि ये क्या हो गया? कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक एसिड में क्या जुड़ता है? ओइक एसिड। तो एथेन में ओइक एसिड जुड़ जाएगा तो एथेनोइक एसिड यानी एथेनोइक अम्ल।
तो इस प्रकार से हम कर सकते हैं। इसको करते रहिए। सारे अनसॉल्व को बहुत ही इंपॉर्टेंट है अनसॉल्व करना एग्जाम के लिए, बोर्ड एग्जाम के लिए।